नमस्कार फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए aloo palak की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो एक तो आपका टाइम बचेगा, दूसरा आपकी जो सब्ज़ी बनेगी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और तीसरा इसका जो कलर है वो यूं का यूं बरकरार रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाएं। और इसकी सामग्री हमने यहाँ पे आपके सामने रखी है। मैंने ये सामग्री इसके लिए ली है, साथ में हमने जो प्याज ली है उसको बारीक कट कर लेना है इस तरीके से। तो आइए अब बिना देरी किए हुए सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस के ऊपर कढ़ाई रख ली है और अब हम सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले इसके अंदर डाल लेंगे ऑयल। तो यहाँ पे हमें एक से डेढ़ बड़ा चम्मच ऑयल डाल लेना है। जैसे ही ऑयल गर्म होगा इसके अंदर डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा डालने से पहले ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म होने दें। जैसे ही जीरा हल्का सा ब्राउन हो जाएगा उसके बाद में तुरंत ही हम इसके अंदर डाल देंगे आठ से दस लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई। यहाँ पे हम कटी हुई लहसुन का इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे ही लहसुन के अंदर हल्का सा कलर आ जाएगा साथ के साथ हम डाल देंगे प्याज और हरी मिर्ची को कट करके और इनको भी हम हल्का सा ब्राउन होने तक भून कर लेंगे। तो यहाँ पे इसको चला देते हैं, चलाते हुए इसको भून लेंगे जिससे कि ये सारी इक्वली फ्राई होकर तैयार हो। जब आपको लगेगा कि प्याज के अंदर हल्का सा ब्राउन कलर आ गया है उस समय हम डाल देंगे इसके अंदर आलू। तो यहाँ पे हमने आलू को थोड़े से बड़े स्लाइस में कट किया है। आलू को हमें बारीक कट नहीं करना है, नहीं तो सब्जी के अंदर घुल जाएंगे और सब्जी में आपको उतना मज़ा नहीं आएगा। आप थोड़े से बड़े स्लाइस कट करके आलू के इस्तेमाल करें। आलू को अच्छे से मिला देंगे और यहाँ पे गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है और यहाँ पे हमें आलू को आधा पका लेना है। जैसे आधे पके हुए आलू होते हैं जब हम इनको कट करते हैं तो थोड़े से हार्ड कट होते हैं ये, इस तरह के हमें इसको पका कर लेना है। तो यहाँ पे हमने इसको अच्छे से मिला दिया है ऑयल और प्याज वगैरह के साथ में। अब इस पे ढक्कन लगा देंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पे यहाँ पे तीन से चार मिनट पकाएंगे, लेकिन ध्यान रहे इसको हम बीच बीच में उठाकर एक दो बार चला देंगे। तीन चार मिनट के बाद में ही ये आलू जो है आधे पक जाते हैं। यहाँ पे हम कट करेंगे तो ये अच्छे से कट होने लग जाते हैं। इसी समय हमें इसमें मसाले ऐड करने हैं, इससे ज़्यादा और नहीं पकाएंगे। तो यहाँ पे मैं आधा छोटा चम्मच इसमें Haldi powder ऐड करूँगी, एक से डेढ़ छोटा चम्मच इसके अंदर हम डालेंगे यहाँ पे लाल मिर्ची का पाउडर और एक से डेढ़ छोटा चम्मच इसमें डालेंगे Dhaniya powder. यहाँ पे हमें इस सब्जी के लिए ना तो ढेर सारे मसाले चाहिए होते हैं, सिंपल मसालों के साथ में बनने वाली सब्जी होती है ये। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद में और ढक्कन लगाकर धीमी आंच पर इसको हम एक आध मिनट के लिए पका लेंगे। बस इतनी देर में ही सूखे मसाले जो है पक जाएंगे। उसके बाद में अगले प्रोसेस में हमें क्या करना है, टमाटर ऐड करने हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमने टमाटर ऐड कर दिए हैं, इनको अच्छे से मिला लेंगे और इसी के साथ में हम इसके अंदर Garam Masala और नमक भी ऐड कर देते हैं। बस अब इसमें और कुछ भी मसाले वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, इसको हम बिल्कुल अच्छे से मिला देंगे। और यहाँ पे हमारे जो आलू हैं ये नाइन्टी परसेंट पक चुके हैं। तो अब हमें क्या करना है, हमने जो palak ली है उसको कट कर लिया है। इसी समय हम इसके अंदर palak डाल देंगे जब हम टमाटर, Garam Masala और नमक डाल रहे हैं।
इसी समय हमें इसमें palak डालना है, क्योंकि अब इस सब्जी को बनने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, दो मिनट में ही ये बनकर तैयार हो जाएगी। तो इस समय हम इसके अंदर palak डाल देंगे और palak को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे पूरी सब्जी के अंदर। बनाने के बाद में इस सब्जी का कलर, टेस्ट इतना लाजवाब रहेगा कि आपको ये बेहद पसंद आने वाली सब्जी और बनाने में आपको 10 मिनट का टाइम तो लगता ही नहीं है, बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। अगर आप रोटी सब्जी बना रहे हैं, पराठे बना रहे हैं, तो एक साइड में आप पराठे बनाने शुरू करें अपना और दूसरी साइड में सब्जी देखना आप झटपट बनकर ये तैयार हो जाती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। Palak डालने के बाद में इसको हमें सिर्फ दो से तीन मिनट ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। एक दो बार ढक्कन उठाकर बीच बीच में इसको चला देंगे। और अगर आपको लगे इस सब्जी में पानी ज़्यादा है, क्योंकि palak डालते हैं तो इसमें हल्का सा आपको पानी दिखाई देगा, तो अगर आपको लगे पानी ज़्यादा है तो ढक्कन खुला रख के आप इसको थोड़ी सी देर पका लें, तो इसका पानी पूरा ख़त्म हो जाएगा। और यहाँ पे हमारी जो सब्जी है पककर हो गई है तैयार। आलू को कट कर रहे हैं तो बिल्कुल आसानी से कट हो रही हैं। अभी इसको ये गर्म रहेगी तो थोड़ी सी और पक जाती है, इसलिए जब आलू खड़े खड़े रहे तभी आप इसको उतार लें, इससे ज़्यादा आप इसको ना पकाएं। तो यहाँ पे हमारी सब्जी बनकर खाने के लिए तैयार है। आप भी इस रेसिपी को इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करना, फिर आप अपने आप इसको बार-बार बनाने वाले हैं। फ्रेंड्स, सच मानिए खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो आप ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।